नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं comics pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, raj comics के शानदार स्टोरी को शुरू करते हैं जिसका नाम है Jaadugar ka qilla। तो आप देख सकते हैं इसका कवर पृष्ठ जो कि कुछ इस तरह का है। तो चलिए इसकी शानदार स्टोरी को शुरू करते हैं। बहुत दिन हुए रेगिस्तान के बीच बने एक विशाल किले में होसांग जादूगर रहता था। भयंकर मानव कंकालों की सेना उस किले की रक्षा करती थी। जब भी कोई उस किले की ओर आता था, कुछ देर से गुजरता तो उस किले के विशेष कक्ष में लगा जादुई घंटा अपने आप बजने लगता था और उस घंटे पर उस गुजरने वाले का चित्र उभर आता था। एक दिन जादूगर होसांग अपने विशेष कक्ष में बैठा था। <laughs> जादूगर होसांग को दुनिया की कोई शक्ति परास्त नहीं कर सकती। अचानक उस कक्ष में लटका हुआ घंटा जोर जोर से बजने लगा। ओह, लगता है आज फिर कोई काले वन से गुजर रहा है। और फिर, ए मेरे जादुई घंटे, मुझे उसका चित्र दिखा, कौन होसांग के क्षेत्र से गुजर रहा है। तभी अगले क्षण उस घंटे में एक चित्र उभर आया। अच्छा, तो आज कोई राजकुमारी काले वन से गुजर रही है। तभी घंटे में पीछे चल रही दूसरी घोड़ा गाड़ी का चित्र उभरा। अरे, इस घोड़ा गाड़ी पर तो राजकोष रखा जान पड़ता है, इस राजकोष में सोना भी अवश्य होगा। और तभी जादूगर होसांग ने अपने गले में लटक रही मानव खोपड़ी को आदेश दिया, ए मानव खोपड़ी, मानव कंकालों की सेना मेरे सामने पेश करो। अगले ही क्षण ही अनेक भयंकर मानव कंकाल शोर करते प्रकट हो गए। मानव कंकालों, तुम्हें हमारे साथ चलकर काले वन में सोना लूटना है। <laughs> कुछ ही देर बाद, कुछ ही देर में जादूगर होसांग मानव कंकालों के साथ काले वन की ओर तेजी से बढ़ रहा था। आज मेरे हाथ बहुत सोना लगेगा। कुछ ही दिनों में मैं इतना सोना एकत्र कर लूंगा कि उस मौत की कुएं में कुएं की आग बुझाकर दिव्य दीपक तक पहुंच जाऊंगा मैं। चंदनगढ़ के राजा वीरभद्र सेन की इकलौती बेटी राजकुमारी रूपलेखा अपने नाना राजा अनंगपाल अनंगपाल के राज्य से लौट रही थी। राजकुमारी के स्वयंवर की तैयारियां चल रही थी। राजा अनंगपाल ने राजकुमारी के साथ भारी राजकोष भारी राजकोष भी भेजा था। सेनापति दुर्जन सिंह के साथ राजकुमारी काले वन से गुजर रही थी। तभी कंकालो, आगे बढ़ो और सबको मारकर राजकोष लूट लो। मारो मारो, आ, भागो भागो, कोई बचकर ना जाने पाए, मर गया।
शोर सुनकर राजकुमारी रूपरेखा ने घोड़ा गाड़ी की सार घोड़ा गाड़ी के सारथी से पूछा, सारथी, ये शोर कैसा हो रहा है? राजकुमारी जी, भयंकर मानव कंकालों ने हम पर हमला किया है, हमारे सैनिक उनसे लड़ रहे हैं। मानव कंकालों के आक्रमण की बात सुनकर तुरंत राजकुमारी जी ने झांक कर देखा, कंकालों आगे बढ़कर टूट पड़ो इन इन मुट्ठी भर सैनिकों पर, इनका खून पी जाओ। <laughs> ओह, भयंकर कंकाल! सैनिकों, साहस और बहादुरी से कंकालों का मुकाबला करो। और कुछ ही देर में मानव कंकालों ने बहुत से सैनिकों को मार डाला। ओह, ये मानव कंकाल तो मुझे मार डालेंगे। यदि मैं इस जादूगर से मित्रता कर लूं तो फिर मुझे चंदनगढ़ का राजा बनने में देर नहीं लगेगी। इस जादूगर की सहायता से मैं राजा को मारकर स्वयं राजा बन जाऊंगा। और ये सोचकर सेनापति जादूगर के पास पहुंचा। मुझे क्षमा करे स्वामी, मैंने आपको नहीं पहचाना, मुझसे भूल हो गई। आप महान हैं, आप चाहें तो सारा धन ले लें, लेकिन मुझे अपना मित्र बना ले, मैं आपको चंदनगढ़ का राजा बना दूंगा। तुम बहुत बुद्धिमान हो, बहुत जल्दी हमारी शक्ति को पहचान लिया, लेकिन हम चंदनगढ़ का राजा नहीं बनना चाहते, हमें तो केवल वहाँ का सोना चाहिए। मैं तो आपका दास हूँ, आप जो कहेंगे मैं वही करूँगा। पीछे एक रथ में चंदनगढ़ की सुन, सुंदर राजकुमारी बैठी है, आप चाहें तो उसे भी ले जाएं। नहीं, राजकुमारी में हमें कोई दिलचस्पी नहीं है, हमें तो केवल सोना चाहिए। फिर भी हम चलकर राजकुमारी को देख लेते हैं। सेनापति जादूगर होसांग को राजकुमारी के पास ले चला, लेकिन अभी वे राजकुमारी के पास पहुंच पाते कि तभी एक सैनिक ने राजकुमारी के पास जाकर कहा, राजकुमारी जी, कंकालों ने हमारे बहुत से सैनिकों को मार डाला है, इन कंकालों से जीतना बहुत मुश्किल है, आप कहीं भाग जाएं। आ, मर गया, हाय। एक पल में ही उसने कुछ सोचा, सैनिक ठीक कह रहा है, मुझे यहाँ से भाग निकलना चाहिए, नहीं तो ये कंकाल मुझे भी मार डालेंगे। और ये सोचकर राजकुमारी उस सैनिक के घोड़े पर बैठकर घने जंगल की ओर भाग निकली। सरपट सरपट। तभी जादूगर सेनापति के साथ राजकुमारी के रथ के पास पहुंचा। दुर्जन सिंह, उस राजकुमारी को इस घोड़ा गाड़ी से बाहर निकालो। और जब सेनापति ने रथ के पास पहुंचकर पर्दा हटाकर देखा तो बुरी तरह चौंक पड़ा। अरे, राजकुमारी तो यहाँ नहीं है, वो कहाँ चली गई? ओह, लगता है कहीं भाग गई है। राजकुमारी भाग गई तो कोई बात नहीं, अपना सारा सोना तो छोड़ गई है, हमें बस सोना चाहिए। सोना कंकालो, इस राजकोष को उठाकर ले चलो। जब जादूगर होसांग सारा धन लेकर चलने लगा तो जादूगर, कल चंदनगढ़ में राजकुमारी का स्वयंवर होगा, उसमें से जो विजयी होगा उसी से राजकुमारी विवाह करेगी। आप मुझे ऐसी शक्ति दे दें जिससे कोई मुझे पराजित ना कर सके। चूँकि राजकुमारी राजा की इकलौती संतान है, विवाह के बाद राज्य भी मुझे मिल जाएगा और फिर राज्य मेरा होगा और राज्य का सारा सोना आपका।
अच्छा, ये बात है, तो हम तुम्हें अवश्य ऐसी शक्ति देंगे। ये माला पहन लो, फिर तुम्हें कोई युद्ध में नहीं हरा सकेगा। लेकिन तुम अपने सा, लेकिन तुम अपने सोने वाली बात याद रखना। स्वामी, मैं आपका ये उपकार कभी नहीं भूलूंगा। उधर जंगल में तेजी से दौड़ते घोड़े का पांव फिसला और राजकुमारी दलदल में गिर पड़ी। बचाओ! उस दलदल से बाहर निकलने की उसने बहुत कोशिश की। ओह ओह, लेकिन राजकुमारी दलदल में धंसती ही चली गई। आह, अब मैं कैसे बचूंगी? कुछ ही देर में राजकुमारी कमर तक उस दलदल में धंस गई थी। बचाओ! उधर जंगल के दूसरे किनारे पर महर्षि विद्यानंद के आश्रम में सुंदर नगर का राजकुमार जयराज शस्त्र शिक्षा प्राप्त प्राप्त कर रहा था। जयराज, आज हम तुम्हारी परीक्षा लेंगे। हम देखना चाहते हैं तुम शस्त्र विद्या में कितने नपुण निपुण कितने निपुण हो। आज्ञा कीजिए गुरुदेव, मैं परीक्षा के लिए तैयार हूँ। महर्षि ने दूध से भरे कमंडल में छिद्र कर दिया। उसमें दूध की उसमें से दूध की धार बहने लगी। जयराज, यहाँ से सौ कदम की दूरी पर एक शेर अपनी शिकार की तलाश में भटक रहा है। तुम्हें इस कमंडल के खाली होने से पहले उस शेर का सिर काट कर लाना है। जो आज्ञा गुरुदेव। तभी जयराज घोड़े पर चढ़कर महर्षि की बताई दिशा में तेजी से बढ़ा। घने जंगल में शेर दिखाई देते ही जयराज ने उस पर आक्रमण कर दिया और फिर तलवार के एक जोरदार प्रहार से उस उसने शेर का सिर अलग कर दिया। शेर का सिर उठाकर जयराज पलक झपकते ही महर्षि के आश्रम पहुंच गया। शाबाश जयराज, तुम अपनी परीक्षा में सफल रहे। आज तुम्हारी शस्त्र शिक्षा समाप्त हुई, अब तुम घर जा सकते हो। मेरा आशीर्वाद है कि तुम्हें कोई भी तलवारबाजी में परास्त नहीं कर पाएगा। जयराज की शस्त्र शिक्षा पूरी हो चुकी थी। वह महर्षि से विदा लेकर अपने नगर की ओर चल दिया। घने जंगल से गुजरता हुआ जयराज जयराज अभी कुछ ही कदम आगे बढ़ा था कि बचाओ बचाओ, ओह, ये तो किसी स्त्री का स्वर है। तभी उसने आवाज की दिशा में घोड़ा दौड़ा दिया। कुछ ही देर में उसने घनी झाड़ियों के पास जाकर देखा तो चौंक पड़ा। ओह, ये तो दलदल में बहुत गहरी फंस चुकी है। पल भर का विलंब किए बिना जयराज ने कुछ सोच लिया। बचाओ, घबराओ नहीं, मैं अभी इस बेल को तुम्हारे पास फेंक रहा हूँ, तुम इसे कसकर पकड़ लेना, फिर मैं तुम्हें बाहर खींच लूंगा। जयराज ने तुरंत उस बेल को राजकुमारी के पास फेंका। राजकुमारी ने उस बेल बेल के किनारे को पकड़ लिया। आ, आ गई हाथ में। और तब जयराज बेल का एक सिरा घोड़े की गर्दन में बांध राजकुमारी को बाहर खींचने लगा।
और इस तरह राजकुमारी दलदल से बाहर निकल गई। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मुझे बचाकर दूसरा जीवन दिया है। देखो, ईश्वर ही सबकी रक्षा करता है। ईश्वर को धन्यवाद दीजिए कि उसने मुझे यहाँ भेज दिया। और फिर एक तालाब के पास ले जाकर जय जयराज ने राजकुमारी को स्नान कराया। ओह, कितनी सुंदर है, स्वर्ग की अप्सरा की तरह। कुछ देर में स्नान करके राजकुमारी तालाब से बाहर निकल आई। अच्छा, अब ये बताओ कि तुम कौन हो और इस घने जंगल में कैसे आई? मैं चंदनगढ़ की राजकुमारी रूपलेखा हूँ। और फिर राजकुमारी ने जयराज को जादूगर के आक्रमण की सारी कहानी सुना दी। कहानी सुनकर जयराज ने कहा, मैं सुंदरगढ़ सुंदर नगर का राजकुमार जयराज हूँ। महर्षि विद्यानंद से शस्त्र विद्या प्राप्त करके लौट रहा था कि तुमसे भेंट हो गई। आपका ये उपकार मैं कभी नहीं भूल सकूंगी। उपकार कैसी उपकार कैसा राजकुमारी, ये तो मेरा कर्तव्य था। मैंने अपना कर्तव्य ही तो पूरा किया है। आइए इस घोड़े पर बैठ जाइए, मैं आपको नगर तक पहुंचा देता हूँ। फिर दोनों घोड़े पर सवार होकर नगर की ओर चल दिए। और जब लंबी यात्रा करके दोनों चंदनगढ़ के समीप पहुंचे तो राजकुमारी, वो सामने आपका नगर है, अब आप नगर में जा सकती हैं। क्या तुम मेरे साथ राजमहल में नहीं चलोगे? कुछ देर ठहर कर चले जाना। नहीं, मुझे जल्द ही अपने घर पहुंचना है, बहुत दिनों बाद घर लौट रहा हूँ। राजकुमार, कल मेरा स्वयंवर है, बहुत से योद्धा उस प्रतियोगिता में आएंगे, मैं तुम्हें आने के लिए निमंत्रित कर रही हूँ। राजकुमारी, निश्चित निश्चित नहीं कह सकता, संभव है मेरे पिताजी इसकी आज्ञा ना दे। अगर उन्होंने आज्ञा दी तो अवश्य आऊँगा। मैं तुम्हारी प्रतीक्षा करूंगी, तुम अवश्य आना राजकुमार। और जयराज वहां से चल दिया। बड़ी देर तक राजकुमारी उसे जाते हुए देखती रही और फिर नगर की तरफ बढ़ चली। अगले दिन चंदनगढ़ में राजकुमारी रूपलेखा के स्वयंवर के लिए प्रतियोगिता प्रारंभ हुई। राजा वीरभद्र ने घोषणा की, इस प्रतियोगिता में जो राजकुमार विजयी होगा उसके साथ राजकुमारी का विवाह किया जाएगा। पहले दो राजकुमार प्रतियोगिता के लिए मैदान में आए। तभी दो राजकुमार मैदान में उतरे। राजकुमारी रूपलेखा मेरी और मेरे सिवा और कोई विजयी राजकुमारी रूपलेखा मेरी है और मेरे सिवा कोई विजयी नहीं हो सकता। राजकुमारी के सपने मत देखो, उसे मुझसे कोई नहीं छीन सकता। खन खनाक। बहुत बहुत से राजकुमार आए और युद्ध में एक दूसरे से हार कर चले गए। कुछ देर बाद सेनापति दुर्जन सिंह मैदान में उतरा। सेनापति दुर्जन सिंह, ओह, ये भी मुझसे विवाह करना चाहता है। एक के बाद एक अनेक राजकुमारों ने सेनापति से युद्ध किया, लेकिन जादूगर से मिली शक्ति के कारण कोई उसे परास्त नहीं कर सका। सचमुच जादूगर की शक्ति मेरी सहायता कर रही है। जादूगर की शक्ति के कारण ही मैं इसको मार सका हूँ। अब राजकुमारी को मुझसे विवाह करना ही पड़ेगा।
जब सेनापति से लड़ने के लिए कोई राजकुमार मैदान में नहीं उतरा तो राजा, रानी और राजकुमारी भयभीत हो उठे। ओह, क्या मुझे इस सेनापति से राजकुमारी का विवाह करना पड़ेगा? ओह, मेरी बेटी के भाग्य में यही सेनापति लिखा था। मैं इस दुष्ट से कभी विवाह नहीं करूंगी। लेकिन वो राजकुमार अभी तक आया क्यों नहीं? सेनापति ने महामंत्री से कहा, महामंत्री, मैंने सब राजकुमारों को युद्ध में हरा दिया है। अब जल्दी से मेरे विजयी होने की घोषणा कीजिए। अब कोई वीर शेष नहीं है। अभी महामंत्री कुछ बोल पाते कि तभी नहीं, अभी तुम्हें विजयी घोषित नहीं किया जा सकता। पहले तुम्हें मुझसे युद्ध करना होगा। सेनापति जी उसकी ओर मुड़ कर देखा, तुम भी आ जाओ, लेकिन सिर पर कफन बांध कर आना। तुम जैसे दूध पीते बच्चे को मैं बाएं हाथ से परास्त कर सकता हूँ। दूध पीते बच्चे की शक्ति तो इस तलवार में छिपी है, लो संभालो मेरा वार। और ये कहते हुए जयराज ने तुरंत तीव्र प्रहार किया। खनाक! अरे ये तो साधारण नहीं लगता। और फिर दोनों एक दूसरे पर विद्युत गति से प्रहार करने लगे। ओह आ, अरे! जादूगर की शक्ति महर्षि विद्यानंद के आशीर्वाद के सामने छीन पड़ने लगी थी। देखते ही देखते जयराज ने सेनापति के छक्के छुड़ा दिए। ओह, जादूगर की शक्ति काम क्यों नहीं कर रही? तभी जयराज के एक भरपूर वार वार से सेनापति की तलवार के दो टुकड़े हो गए। तलवार टूट गई। कोई बात नहीं बहादुर, दूसरी तलवार ले लो, मैं निहत्तों पर वार नहीं करता हूँ। फिर जयराज ने एक तलवार उसकी ओर उछाल दी। तुमने मुझे तलवार देकर बहुत बड़ी भूल की है राजकुमार। क्रोधित शेर के सामने आकर अब तुम जिंदा नहीं लौट सकोगे। मुझे ऐसे ही शेरों के दांत तोड़ने में बहुत मजा आता है। अभी जयराज की बात पूरी भी नहीं हुई हुई थी कि सेनापति उस पर झपट पड़ा। जयराज के एक वार से अचानक सेनापति की माला दूर जा पड़ी। ओह, आ, मेरी जादुई मेरी जादुई माला की शक्ति, मुझे जल्दी से माला उठा लेनी चाहिए। लेकिन जैसे वो माला लेने के लिए झुका, जयराज ने उसकी गर्दन पर वार कर दिया। आ, सेनापति की चीख वातावरण में गूंज गई। सेनापति के मरते ही वातावरण में खुशी की लहर दौड़ गई। लोगों ने दौड़कर जयराज को कंधे पर उठा लिया। राजकुमार की जय हो। महामंत्री द्वारा घोषणा किए जाने पर राजकुमारी रूपलेखा ने जयराज को जय जयमाला पहनाई। इधर राजकुमारी रूपरेखा जयराज के गले में जयमाला डाल रही थी और उधर जादूगर होसांग अपने कक्ष में बैठा जादुई घंटे में सब देख रहा था। सेनापति दुर्जन सिंह मारा गया तो कोई बात नहीं, मैं इस राजकुमार से राजकुमारी का विवाह नहीं होने दूंगा। मैं राजकुमारी को उठा लाऊंगा और फिर चंदनगढ़ के राजा राजा से उसके बदले में उसके राजकोष का सारा सोना मांग लूंगा।
और फिर पलक झपकते ही जादूगर होसांग मानव कंकालों की सेना के साथ चंदनगढ़ के महल में पहुंच गया। <laughs> मैं हूं जादूगर होसांग, जो कोई भी आगे बढ़ेगा मेरे मानव कंकाल उसे जीवित नहीं छोड़ेंगे। तुम भागकर कहाँ जा रही हो? मैं तुम्हें ही लेने आया हूँ और तुम्हें अवश्य ही लेकर जाऊंगा। पिताजी मुझे बचाओ। कुछ सैनिक जादूगर की ओर बढ़े तो हट जाओ, नहीं तो सबको जलाकर राख कर दूंगा। तभी जादूगर ने मानव खोपड़ी को ऊपर उठाया तो उसमें से आग की चिंगारियां निकलकर सैनिकों को जलाने लगी। भागो! आ! सैनिकों को जलाकर जादूगर होसांग ने कहा, वीरभद्र, मैं राजकुमारी को लेकर जा रहा हूँ। अगर तुम अगर तुम सौ मन स्वर्ण मेरे किले में पहुंचा दोगे तो मैं राजकुमारी को छोड़ दूंगा, वरना उसके टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। नहीं, मैं तुम्हें चंदनगढ़ के खजाने में से एक कौड़ी भी नहीं दूंगा। ये ये सारा प्रजा का धन है। जादूगर राज राजकुमारी की ओर बढ़ा तो सैनिकों, इसे तीरों से छलनी कर दो। सैनिकों ने उस पर तीर की वर्षा प्रारंभ कर दी, लेकिन जादूगर होसांग ने जादू से अपने आसपास आग का घेरा बना लिया। <laughs> वीरभद्र, इन तीरों से तुम मेरा कुछ ना बिगाड़ सकोगे। आग के घेरे से निकल जादूगर होसांग ने राजकुमारी को पकड़ लिया। नहीं नहीं, मुझे छोड़ दो पिताजी, पिताजी मुझे बचाओ। अब तुम्हें कोई नहीं बचा सकेगा, मैं तुम्हें लेकर ही जाऊंगा। जयराज ने जादूगर को राजकुमारी को ले जाते देखा तो वो तलवार उठाए उसकी ओर दौड़ा। रुक जाओ जादूगर, मैं तुम्हें राजकुमारी को नहीं ले जाने दूंगा, मैं तुम्हें जीवित नहीं छोड़ूंगा। तुम मुझे तुम मुझसे राजकुमारी को छुड़वाओगे? <laughs> तुम जैसे मच्छरों को मैं फूंक से उड़ा देता हूँ। और तभी जादूगर ने जोर से फूंक मारी। आ! उड़ता हुआ जयराज महल से महल से बाहर जाकर जमीन पर गिर पड़ा। ओह, जादूगर ने मुझे हवा में उड़ाकर इतनी दूर फेंक दिया। जब जयराज वापस महल में पहुंचा, जयराज जादूगर राजकुमारी को उठाकर ले गया। वो सौ मन स्वर्ण लिए बिना राजकुमारी को नहीं छोड़ेगा। अब हम क्या करें युवराज? अब हम क्या करें जयराज? आप चिंता ना करें महाराज, मैं जादूगर को कानी कौड़ी दिए बिना राजकुमारी को लेकर आऊंगा। राजा वीरभद्र से विदा ले जयराज घोड़े पर सवार हो जादूगर के किले की ओर चल दिया। घने जंगल पार कर वो रेगिस्तान में बढ़ा चला जा रहा था। ओह, इस आंधी में मैं मैं, मैं किले तक कैसे पहुंच पाऊंगा? कई दिनों की लंबी यात्रा के बाद आखिर एक दिन जयराज जादूगर के किले के सामने पहुंच गया। अब मैं इस किले में कैसे प्रवेश करूं? यहाँ तो बहुत से मानव कंकाल पहरा दे रहे हैं, इनसे बचना तो बहुत मुश्किल है। हम्म, अंधेरे में छिपकर मैं भीतर जा सकता हूँ। अब रात होने तक मुझे यहीं छिपकर बैठना चाहिए। रात का अंधेरा फैलने पर जयराज उस किले में जाने के लिए तैयार हो गया।
जब ये मानव कंकाल उस तरफ जाएगा तो मैं किले में प्रवेश कर जाऊंगा। और उस मानव कंकाल के दूसरी तरफ जाते ही जयराज द्वार में प्रविष्ट हो गया। वो किले में भीतर घुसता चला गया। ओह, यहाँ तक तो सुरक्षित पहुँच गया, लेकिन अब राजकुमारी का पता कैसे करूँ? यहाँ तो कोई मानव दिखाई ही नहीं दे रहा है। इधर जयराज किले में बढ़ रहा था, उधर जादूगर होसांग अपने विशेष कक्ष में बैठा उसे अपने जादुई घंटे में देख रहा था। अच्छा, तो राजकुमारी को छुड़ाने के लिए ये मच्छर यहाँ तक पहुँचा। मैं चुटकियों में इसे मसल दूंगा। और ये सोचते हुए कुछ बुदबुदाकर उसने हवा में हाथ उठाया। उधर जैसे ही जयराज आगे बढ़ा, एकाएक अनेक विशाल चमगादड़ उस पर झपटे। ची ची, ओह, ये कैसी मुसीबत है, मुझे तलवार से प्रहार करना चाहिए। जयराज ने पूरी शक्ति से उन पर प्रहार किया। शीघ्र ही सभी चमगादड़ों को मारकर जयराज आगे बढ़ रहा था। उधर जादूगर होसांग ने जादुई घंटे में जब ये दृश्य देखा तो, ओह, बहादुर लगता है, मेरे अनेक चमगादड़ों को मार दिया, लेकिन अब मेरे भयंकर बाघ से बच नहीं सकेगा। अभी जयराज कुछ ही कदम आगे बढ़ा था कि एक वृक्ष की शाखा से उस पर एक भयंकर बाघ कूदा। ओ, और बाघ के बोझ से वो अपने को संतुलित नहीं रख सका, लेकिन शीघ्र ही जयराज ने बाघ को दूर उछाल दिया और फिर अपनी तलवार उठाने के बाद उसने बाघ को संभलने का कोई अवसर नहीं दिया और फिर तलवार के भरपूर प्रहार से उस बाघ का अंत कर दिया। खचाक। उधर अपने विशेष कक्ष में बैठे होसांग ने देखा, अरे इसने मेरे जादुई बाघ को भी मार दिया, अब मुझे इस जादुई खड़क का प्रयोग करना ही होगा। लेकिन अगले क्षण वो घंटे में जयराज को गायब देखकर चौंक पड़ा। अरे वो युवक कहाँ गायब हो गया? कहीं वो पिताजी के कक्ष के पास तो नहीं पहुंच गया, क्योंकि वही एक ऐसा कक्ष है जहां पर मेरा जादू नहीं चलता। अगर उसने उत्प्रेती को कैद से मुक्त कर दिया तो? नहीं, मुझे उत्प्रेती की भी चिंता नहीं है। जब तक मेरे पास ये मानव खोपड़ी है वो मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इन दोनों को मैं बाद में देखूंगा, पहले राजकुमारी की खबर लेता हूँ। उधर जयराज बाघ को मारकर आगे बढ़ा ही था कि, ए युवक, इधर आओ मेरे पास, तुम बहुत बहादुर हो। जयराज उसके पास पहुंचा। कौन हो तुम? क्या तुम्हें जादूगर होसांग ने कैद कर रखा है? हाँ, मुझे जादूगर होसांग ने बंदी बना रखा है। वैसे मैं होसांग का छोटा भाई हूँ, मेरा नाम जादूगर उत्प्रेती है। तुम्हें जादूगर ने कैद क्यों रखा है? कैद कैद क्यों कर रखा है? पूरी कहानी तुम्हें बाद में सुनाऊंगा, पहले तुम ये ताला तोड़कर शीघ्रता से भीतर आ जाओ। इस कक्ष में होसांग का कोई जादू नहीं चलता। जयराज ने एक बार ताले को देखा और फिर तलवार से एक भरपूर वार किया। खटाक! दरवाजा खोलकर वो भीतर प्रवेश हो गया। ओह, तुम भी जादूगर हो तो अपने जादू से इस कक्ष से बाहर क्यों नहीं आ गए? यह हमारे स्वर्गीय पिता का कक्ष है, यहाँ कोई जादू नहीं चलता। होसांग ने धोखे से मुझे यहाँ कैद कर दिया था।
मुझे ये बताओ कि तुम कौन हो और यहाँ क्यों आए हो? मैं सुंदरगढ़ का राजकुमार जयराज हूँ। जादूगर होसांग मेरी पत्नी को उठा लाया है, मैं उसी को लेने आया हूँ। ओह, अवश्य ही होसांग तुम्हारी पत्नी को स्वर्ण के लालच में उठाकर लाया होगा। स्वर्ण के लिए वो पागल हो चुका है। लेकिन इतने स्वर्ण का वो क्या करेगा? दस सहस्त्र मन, दस सहस्त्र मन स्वर्ण एकत्र करके वो एक तिलस्मी कुएं की आग बुझाएगा। स्वर्ण से कुएं की आग? मैं समझा नहीं, आप मुझे पूरी कहानी सुनाइए। अच्छा तो सुनो, कई वर्ष पहले की बात है, हमारे पिताजी बहुत बड़े जादूगर थे। उन्होंने हम दोनों को बहुत से जादू सिखलाए। उन्होंने ही ये जादू का किला बनाया। एक बार पिताजी बहुत बीमार हुए, उन्होंने हम दोनों को अपने पास बुलाया। बेटे, अब मैं अधिक समय जीवित नहीं रहूंगा, लेकिन मैं मरने से पहले तुम्हें एक ऐसी वस्तु दे दे जाना चाहता हूं जो तुम्हें दुनिया का सबसे बड़ा जादूगर बना देगी। वो एक जादुई दीपक है जिसे मैंने इसी किले की गुफा में छिपा कर रखा है। उस दीपक से दुनिया की कोई भी वस्तु तुम प्राप्त कर सकते हो। लेकिन उस गुफा तक पहुंचने के दो रास्ते हैं। एक रास्ता मौत की सुरंग में मौत की सुरंग में होकर जाता है, जिसमें तरह तरह के भयंकर तिलस्मों से होकर गुजरना होगा, जहां किसी भी क्षण मौत तुम्हें अपना शिकार बना सकती है। दूसरा रास्ता एक गहरे कुएं से होकर गुफा तक पहुंचता है, लेकिन उस कुएं में हर समय भयंकर आग लगी रहती है। उस आग में जल या मिट्टी से भी उस आग को जल या मिट्टी से भी नहीं बुझाया जा सकता। उस कुएं की आग को केवल दस सहस्त्र मन स्वर्ण ही बुझाया उस कुएं की आग को केवल दस सहस्त्र मन स्वर्ण से ही बुझाया जा सकता है। बेटे, मेरे पास ये एक जादुई मानव खोपड़ी भी है। उसके गले इसके गले में रहते ही तुम्हें कोई भी नहीं मार सकता। मानव खोपड़ी से तुम कंकालों की सेना भी बुला सकते हो। इतना कहते ही जादूगर की गर्दन एक ओर ढुलक गई। तभी होसांग ने झपट कर पिताजी के गले से मानव खोपड़ी की माला उतार ली। उसकी सहायता से वो बहुत शक्तिशाली बन गया। <laughs> मानव कंकालों की सेना से मैं लोगों को लूट लूट कर स्वर्ण एकत्र करूंगा। पिताजी के अंतिम संस्कार के बाद एक दिन मैंने होसांग से कहा, भैया, मैं मौत की सुरंग के उस रास्ते मैं मौत की सुरंग की मैं मौत की सुरंग के रास्ते उस गुफा तक पहुंचना चाहता हूं। भले ही इस रास्ते में जान को बहुत खतरा है, लेकिन मैं इसी रास्ते से जाऊंगा। ठीक है, तुम इसी रास्ते से जाओ, लेकिन मैं तो आग वाले कुएं के रास्ते से गुफा तक पहुंचूंगा। एक दिन मैं पूरी तैयारी करके मौत की सुरंग की ओर जाने लगा तो होसांग मेरे पास आया। तो तुमने मौत की सुरंग के तिलिस्म को तोड़ने का फैसला कर लिया है? हाँ भैया, मैं सुरंग में प्रवेश करने ही जा रहा था।
लेकिन अगले ही क्षण उसने मानव कंकालों को मुझे बंदी बना लेने का आदेश दिया। मानव कंकाल मेरी ओर झपटे तो होसांग, इन मानव कंकालों को रोको, तुम धोखा कर रहे हो, ये अन्याय है। नहीं, मैं तुम्हें नहीं छोड़ सकता। मैं नहीं चाहता कि तुम मौत की सुरंग में मौत की सुरंग में से जाकर उस जादुई दीपक को प्राप्त कर लो। उस दीपक को मैं लूँगा, केवल मैं। मैं उन मानव कंकालों से बचने के लिए भागकर पिताजी वाले इस कक्ष में चला आया, लेकिन होसांग ने ताला लगाकर मुझे इस कक्ष में कैद कर दिया। अब तुम इस कक्ष में कैद रहोगे और मैं कुएं की आग बुझाने के लिए लोगों से स्वर्ण लूट लूट कर एकत्र करूंगा और फिर एक दिन वो जादुई दीपक मेरा होगा। होसांग, ये अन्याय है। बस उस दिन से मैं इस कक्ष में बंदी बनकर रह रहा हूँ और होसांग लोगों को लूट लूट कर स्वर्ण एकत्र कर रहा है। ओह, फिर मैं उससे अपनी पत्नी को कैसे छुड़ा सकूंगा? तुम्हारी पत्नी को वो स्वर्ण तो वो तुम्हारी पत्नी को वो स्वर्ण लिए बिना नहीं छोड़ेगा। अब एक ही रास्ता है कि हम मौत की सुरंग के रास्ते उस गुफा तक पहुंचकर जादुई दीपक को प्राप्त कर लें, लेकिन हम उस मौत की सुरंग को कैसे पार कर पाएंगे? राजकुमार, मौत की सुरंग से खतरा तो है, लेकिन साहस और बुद्धिमानी से तुम इसे पार कर सकते हो। मैं अपने जादू से पता कर चुका हूँ, इस सुरंग में तीन दरवाजे हैं। पहले दो दरवाजे तुम्हें अकेले ही प्राप्त पार करने पड़ेंगे, क्योंकि उनमें उनमें एक एक बार में केवल एक ही व्यक्ति जा सकता है। तीसरे दरवाजे पर मैं तुम्हें मिल जाऊंगा। ठीक है, मैं अकेला ही सुरंग में प्रवेश करता हूँ। और फिर उत्प्रेती ने दो दो दरवाजे के फिर और फिर उत्प्रेती ने दो दरवाजे के तिलस्म के बारे में उसे बता दिया और फिर दोनों मौत की सुरंग के सामने पहुंचे और जयराज अकेला ही उस सुरंग में प्रविष्ट हो गया। उधर जादूगर होसांग राजकुमारी को लेकर आग के कुएं के पास पहुंच गया। राजकुमारी, तुम्हारे पिता ने मेरे आदेश के अनुसार सौ मन स्वर्ण मुझे नहीं भेजा, इसलिए अब मैं तुम्हें आग के इस कुएं में गिराकर भस्म कर दूंगा। अपनी मृत्यु में कुछ ही कदमों का फासला देख राजकुमारी विचलित हो उठी। नहीं नहीं, तुम मुझे इस आग में मत झोंको, मैं तुम्हें स्वर्ण दूंगी। तुम जितना स्वर्ण मांगोगे मैं उतना ही स्वर्ण दूंगी। मुझे दस सहस्त्र मन सोना चाहिए। बोलो, तुम इतना स्वर्ण कैसे दोगी, कहाँ से दोगी? जादूगर, मैंने तुम्हें एक बात अभी तक नहीं बताई। मैं एक ऐसे मंत्र जानती हूँ जिससे स्वर्ण की बारिश हो सकती है। मैं स्वर्ण की बारिश कर दूंगी तो तुम फिर मुझे छोड़ दोगे ना? हाँ हाँ, मुझे स्वर्ण चाहिए, बस स्वर्ण। इस कुएं की आग बुझते ही मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। राजकुमारी ने वहीं कुछ लकड़ियाँ एकत्र करके मंत्र बोलने शुरू किए।
उधर जयराज अभी सुरंग में कुछ ही कदम चला था कि तभी बंद दरवाजा अपने आप खोलने लगा। चर। जयराज धड़कते हृदय से उस दरवाजे में प्रविष्ट हुआ। अरे, यहाँ तो तरह तरह के फूल खिले हैं। उत्प्रेती ने कहा था कि इन फूलों में केवल एक ही फूल है जो मुझे अगले दरवाजे तक पहुँचा सकता है। अन्य किसी फूल को तोड़ने से मैं मुसीबत में फंस सकता हूँ। तभी उसकी दृष्टि एक बड़े से फूल पर पड़ी। अरे, ये फूल सबसे बड़ा है, मुझे यही तोड़ लेना चाहिए। ये सोचते ही उसने आगे बढ़कर वो फूल तोड़ दिया और उस फूल के तोड़ते ही जैसे वहाँ प्रलय आ गई, सभी फूल अपने आप टूटकर उड़ने लगे। लेकिन अगले ही क्षण सभी उड़ते फूल भयंकर हाथों में परिवर्तित होकर जयराज की ओर चित्कार करके करते हुए बढ़े। <laughs> ओह! इससे पहले कि वे भयंकर हाथ जयराज की गर्दन से लिपट पाते, उसने तलवार से प्रहार प्रहार करने शुरू कर दिए। खच खच। जयराज ने अनेक हाथों को काट कर गिरा दिया, लेकिन एक हाथ के कटकर गिरते ही अनेक हाथ फिर बन जाते थे। हे भगवान, ये कैसी मुसीबत है, इससे कैसे छुटकारा पाऊं? अगर मैं कुछ नहीं कर सका तो ये मेरे यही मेरी मौत निश्चित है। तभी उसकी दृष्टि एक एक फूल पर पड़ी और ये फूल अभी तक अपनी जगह पर लगा है, अवश्य ही ये वही फूल होगा जिसे तोड़ने की बात उत्प्रेती ने कही थी। ये सोचते ही जयराज उस फूल की ओर फुर्ती से कूदा और एक झटके में उसने उस फूल को तोड़ दिया। देखते ही देखते वहां का पूरा दृश्य ही बदल गया और अगले ही क्षण जयराज दूसरे दरवाजे के सामने पहुंच चुका था। अरे, मैं कहाँ आ गया? लगता है ये सुरंग का दूसरा दरवाज़ा है। अभी वो सोच ही रहा था कि दरवाज़ा अपने आप खुलता चला गया। जयराज उस दरवाजे से निकल आगे बढ़ा ही था कि एक कक्ष में जंजीरों से बंधी राजकुमारी रूपलेखा को देखकर वो चौंक पड़ा। जादूगर, मुझे जल्दी से इस कैद से निकालो, नहीं तो वो जादूगर मुझे मार डालेगा। राजकुमार, मुझे जल्दी से इस कैद से निकालो, नहीं तो वो जादूगर मुझे मार डालेगा। रूपलेखा, मैं तुम्हें ही लेने आया हूँ। मैं अभी दरवाजे पर लगा ताला तोड़कर तुम्हें बाहर निकालता हूँ। लेकिन अभी वो आगे बढ़ता कि उसे उत्प्रीति की कही बा कही हुई बात याद आ गई और उस उसके आगे बढ़ते हुए कदम वहीं स्थिर हो गए। राजकुमार, यहाँ तुम्हें कई तरह के धोखे हो सकते हैं। जिसे तुम देख रहे हो वो चीज़ असली ना होकर नकली भी हो सकती है। नहीं, ये कैसे हो सकता है? राजकुमार, राजकुमारी कोई मिट्टी का खिलौना तो नहीं कि कोई दूसरा बना दे। ओह राजकुमार, रुक क्यों गए? जल्दी करो ना, जल्दी इस ताले को तोड़कर मुझे बाहर निकालो। अगर वो जादूगर आ गया तो मैं कभी बाहर नहीं निकल सकूंगी। जयराज अपने को रोक नहीं सका और उसने ताले पर भरपूर प्रहार किया। खटाक। लेकिन अभी उसने दरवाज़ा खोला भी नहीं था कि तभी आह, आ, वो दलदल के गहरे गड्ढे में जा गिरा और जब उसने गर्दन उठाकर सामने की ओर देखा तो कांप कर रह गया। ओह, धोखा, राजकुमारी के रूप में राक्षसी। राजकुमार, अब मैं तुम्हें खाऊंगी। मैंने बहुत से लोग तो खाए हैं, लेकिन बहुत दिनों से तुम जैसा सुंदर राजकुमार नहीं खाया। ओह, अब इस राक्षसी से कैसे जान बचाऊं? जयराज अब इस सुरक्षा का कोई तरीका सोच पाता कि वो राक्षसी उसे पकड़ने के लिए आगे की ओर झुकी। <laughs> लेकिन अभी राक्षसी के हाथ उसे पकड़ पाते कि उसने उसके लंबे बालों को कसकर पकड़ लिया और फिर बालों के सहारे लटके हुए वो दलदल से बाहर निकल आया। राज राक्षसी ने उसे बालों से अलग करने की बहुत कोशिश की। ओह, ये तो मेरे बालों से जोंक की तरह चिपक गया है, अब इसे कैसे अलग करूं? इससे पहले कि राक्षसी उसे पकड़ पाती, उसने म्यान से तलवार निकाली और खच आ, आ, गर्दन कटते ही राक्षसी गिरकर मर गई। अगले क्षण वहां का दृश्य विद्युत गति से परिवर्तित हो गया। अरे, उस भयंकर राक्षसी का शव, वो दलदल सब कहाँ गायब हो गए? अभी जयराज ने ये सोचा ही था कि उसे दूर से उत्प्रेती आता दिखाई दिया। राजकुमार, मैं आ रहा हूँ। इसका मतलब मैंने दो दरवाजे पार कर लिए। उत्प्रेती ने पास आते ही कहा, शाबाश राजकुमार, तुमने दो तिलस्मी दरवाजे को अपनी साहस और बुद्धिमानी से पार कर लिया, लेकिन अब हमें तीसरा अर्थात मौत का दरवाज़ा पार करना है। इस दरवाजे को हम अपनी बहादुरी से ही पार कर सकते हैं। जादूगर, आपके आ जाने से मुझे विश्वास हो गया है कि हम गुफा तक अवश्य पहुंच जाएंगे। लेकिन अब दोनों ने उस दरवाजे के स्वयं खुल जाने पर अंदर प्रवेश किया तो उनका विश्वास पूरी तरह बदल गया। ओह, इतने भयंकर जीव जंतु और पक्षी, मैंने तो कभी इनके बारे में सुना भी नहीं है। कुछ ही देर में उन्हें विचित्र जंतुओं और पक्षियों ने घेर लिया। उन्होंने अनेक विचित्र जंतुओं को मार डाला, लेकिन अंत में एक अजीब से जंतु ने उसे अपना शिकार बनाने के लिए पकड़ ही लिया। ओह, अब इस भयंकर जीव से कैसे रक्षा करूं? लेकिन उसके पास पहुंचकर भी उत्प्रेती निसहाय खड़ा देखता रह गया। ओह, यहाँ मैं कोई जादू भी नहीं चला सकता, क्योंकि तिलिस्म में सब जादू बेकार होते हैं। अभी उत्प्रेती कुछ सोच पाता कि तभी दूसरे विचित्र जीव ने उसे भी दबोच लिया। ओह, राजकुमार को बचाने में मैंने अपने मौत मौत की निमंत्रण दे दिया है। आह! दोनों विचित्र जंतु उन्हें मुंह में दबाए हुए तेजी से तेजी से एक ओर चल दिए, लेकिन अभी कुछ ही दूर चले थे कि जयराज एक पेड़ की ऊंची शाख से लिपट गया। ओह, बस इतना अवसर जयराज के लिए बहुत था।
उसने विचित्र जंतु की गर्दन पर प्रहार किया और एक ही झटके से गर्दन कटकर अलग जा जा गिरी। तभी दूसरे विचित्र जंतु के पास आते ही जयराज ने फिर तीव्र प्रहार किया, खच, लेकिन उसकी गर्दन पर कोई प्रभाव नहीं हुआ। ये देखकर उत्प्रेती चिल्ला उठा, अरे इस पर तो कोई प्रभाव नहीं हुआ। राजकुमार, इसकी आंखों पर प्रहार करो। अगले क्षण जयराज की तलवार उसकी आंखों को अपना शिकार बना रही थी। खच खच, शायद यही आखिरी तिलिस्म था। विचित्र जंतु की आंख फूटते ही सारा वातावरण साफ हो गया। अरे विचित्र जंतु के मरते ही सब कहाँ गायब हो गए। उधर राजकुमारी के मंत्र बोलते बोलते कुएं के आसपास स्वर्ण की बूंदें बरसने लगी। अरे सचमुच यहाँ तो स्वर्ण की वर्षा हो रही है, आश्चर्य। स्वर्ण की बूंदों से धीरे धीरे आग बुझती चली गई और जब आग पूरी तरह बुझ गई तो जादूगर, मैंने कुएं की आग बुझा दी है, अब मुझे जाने दो। ओह, तुम इतना महान मंत्र भी जानती हो, अब ये जानने के बाद मैं तुम्हें कैसे छोड़ सकता हूँ। जादूगर ने राजकुमारी का हाथ पकड़ दिया। जादूगर, ये अन्याय है, मैंने अपना वचन पूरा किया, फिर तुम अपना वचन पूरा क्यों नहीं करते? मैं तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगी, तुम मेरे स-, तुम्हें मेरे साथ चलना ही होगा राजकुमारी। इस कुएं के अंदर एक गुफा में जादुई दीपक रखा है, जिसे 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 पाने जिसे पाते ही मैं दुनिया का सबसे बड़ा जादूगर बन जाऊंगा। जादूगर कुएं के सीढ़ियां उतरने लगा। जादूगर होसांग अभी गुफा में जादुई दीपक के सामने पहुंचा ही था कि उसने उत्प्रेती को जयराज के साथ आते देखा। आओ उत्प्रेती आओ, मैं जानता था कि तुम यहाँ तक पहुँच ही जाओगे, लेकिन अब तुम ना इस दीपक को ले सकोगे और ना ही यहाँ से जिंदा वापस लौट सकोगे। जादूगर, तुम सोच रहे हो तुम्हारे पास मानव खोपड़ी है, तुम हमें फिर बंदी बना लोगे, लेकिन ये मत भूलो तुम्हारी इस खोपड़ी का इस गुफा में कोई जादू नहीं चलेगा। उत्प्रेती के इतना कहते ही जयराज तलवार लेकर होसांग पर टूट पड़ा। अब तू कहाँ बचकर जाएगा बुढ़े, आज मैं तेरा सारा जादू खत्म करके तुझे यमलोक पहुंचा दूंगा। जादूगर होसांग अभी संभल पाता कि जयराज ने एक भरपूर वार से उसकी गर्दन उड़ा दी। खनाक आह! तभी आगे बढ़कर उत्प्रेती ने जादुई दीपक को उठा लिया। राजकुमार, तुम्हारी सहायता से मैं इस दीपक को पाने में सफल हुआ हूँ। मैं वचन देता हूँ कि इसका उपयोग लोगों की भलाई के लिए करूँगा। और फिर उत्प्रेती से विदा लेकर जयराज राजकुमारी रूपलेखा के साथ चंदनगढ़ की ओर चल दिया। जब वे दोनों चंदनगढ़ में पहुंचे तो उन्हें देखकर राजा रानी और दूसरे लोग बहुत खुश हुए और फिर दोनों का विवाह बहुत धूमधाम से संपन्न हुआ। अगले दिन ही राजकुमार जयराज ने रूपलेखा के साथ अपने नगर की ओर प्रस्थान किया और इसी के साथ ये कहानी यहीं समाप्त होती है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना ताकि हमारी नई वीडियो के लेटेस्ट अपडेट मिले आपको सबसे पहले।